जय हिंद, वंदे मातरम साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग। तो फ्रेंड्स, एक और नई भर्ती के बारे में बात करेंगे जो है सीआरपीएफ से। जी हाँ दोस्तों, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स से वैकेंसी निकाली गई है। कैसे कैसे फॉर्म को फिलअप करेंगे, क्या दोस्तों इसमें एज क्राइटेरिया है, क्या दोस्तों इसमें सिलेबस रहेगा, क्या फ्रेंड्स इसमें आप सभी की जो है यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस है, सारी जानकारी आप सभी को देने वाले हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आप सभी की जो ऑनलाइन आवेदन है वो यहाँ पर एक तारीख से शुरू हो जाएंगे, यानी एक मई, एक जो मई से इसमें आवेदन शुरू हो चुके हैं और 21 मई तक चलने वाले हैं, ठीक है। और फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखेंगे आपका जो है इसमें schedule of computer based test जो कराया जाएगा वो चौबीस छः यानी चौबीस जून से लेकर पच्चीस जून तक कराया जाएगा, यानी दो दिन इसका दोस्तों एग्जाम यहाँ पर चलेगा, यानी आपको एग्जाम डेट का भी पता चल चुका है। और फ्रेंड्स इसमें जो आपका यहाँ पर जो आपका यहाँ पर फॉर्म फिलअप होंगे वो ऑनलाइन मोड से होंगे, यानी आप ऑनलाइन तरीके से आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका इसमें कराया जाएगा। यह सब इंस्पेक्टर के लिए पोस्ट निकाली गई है, sub inspector RO crypto, sub inspector technical, sub inspector civil, assistant sub inspector technical, assistant sub inspector. तो ये दोस्तों आपकी पोस्ट निकाली गई है। आप इसमें देख सकते हैं आपका जो इसमें सीपीसी होता है वो सेवन्थ होता है और इसमें आपका सैलरी वगैरह भी आप देख सकते हैं किस पोस्ट के लिए कितनी सैलरी है, ठीक है। वही दोस्तों इसमें टोटल वैकेंसी की बात कर लें तो टोटल आपकी दो सौ बारह वैकेंसी निकाली गई है, मेल फीमेल दोनों के लिए यहाँ पर वैकेंसी निकली है। और ये देखिए आपका दोस्तों कितना U R, O B C, E W S, S C, S T सभी में आप वैकेंसी देख सकते हैं कि इसमें कितनी वैकेंसी है। तो दो सौ बारह वैकेंसी आप लोगों की निकाली गई है। यहाँ पर आप दोस्तों देखेंगे, अब बात करेंगे यहाँ पर आप सभी की आपकी पोस्ट के बारे में, तो आप देखिए कितनी आपकी सभी पोस्ट के बारे में मैंने बता दिया आप सभी को। एज लिमिट के बारे में बात कर लेते हैं तो इसमें दोस्तों आपकी जो एज लिमिट है वो इसमें इक्कीस से तीस साल मांगी गई है, यानी किसी किसी में अठारह से पच्चीस साल भी है। और ये दोस्तों आपकी पोस्ट वाइज डिवाइड है वैकेंसी, किसी में इक्कीस से तीस साल है तो किसी में दोस्तों अठारह से पच्चीस साल है, किसी टेक्निकल के लिए दोस्तों अठारह से पच्चीस साल है। बाकी दोस्तों उसमें आपका जो सिविल के लिए बात कर ले तो इसमें इक्कीस से तीस साल रहेगी, ठीक है। वहीं एस सी एस टी को पाँच साल का एज में रिलैक्सेशन, ओ बी सी को तीन साल का, ठीक है। ये तो आप सभी को पता ही होगा। आगे बात कर लेंगे दोस्तों, यहाँ पर आप सभी के नोटिफिकेशन में आपका जो एक्सप्लेनेशन है उसके बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। तो एक्सप्लेनेशन तो आप सभी को पता ही है दोस्तों, जो भी अगर दंगे वगैरह होते हैं उसके बारे में बात कही जाती है, ठीक है। तो ये उसके बारे में बात चल रही है फिलहाल। दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पर आप सभी के एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, क्या क्या आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपकी होनी चाहिए। तो देखिए सब इंस्पेक्टर आर ओ में जाना चाहते हैं तो बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए किसी भी यूनिवर्सिटी से, मैथमेटिक्स में, फिजिक्स में या कंप्यूटर साइंस में, ठीक है। सब इंस्पेक्टर क्रिप्टो के लिए जाना चाहते हैं तो बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए, जो मैथमेटिक्स फिजिक्स सब्जेक्ट से आपकी होनी चाहिए। अगर टेक्निकल में जाना चाहते हैं तो बी ए बी टेक वगैरह आपके पास होनी चाहिए। सब इंस्पेक्टर सिविल में जाना चाहते हैं तो intermediate with three year diploma आपके पास होना चाहिए, ठीक है, वो भी इंजीनियर का, सिविल इंजीनियर का, तो ही आप इसमें फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर में जाना चाहते हैं तो टेंथ क्लास आप पास होने चाहिए, ठीक है। तो इसमें टेंथ क्लास के लिए भी जॉब है और यहाँ पर ट्वेल्थ क्लास के लिए भी जॉब है और यहाँ पर दोस्तों आपके ग्रेजुएट लोगों के लिए भी इसमें जॉब निकाली गई है, ठीक है। तो how to apply, कैसे आप अप्लाई कर पाएंगे, तो फ्रेंड्स देखिए एक पाँच दो हज़ार तेईस से लेकर इक्कीस पाँच दो हज़ार तेईस तक आप कर सकते हैं फॉर्म फिलअप, ठीक है। सुबह दस बजे से लेकर रात के बारह बजे तक इसमें लिखा गया है। और इसमें जो फीस रहेगी आपकी दोस्तों वो दो सौ रुपये रहेगी सब इंस्पेक्टर के लिए, ग्रुप बी के लिए, और इसमें सौ रुपये रहेगी आपकी assistant sub inspector group C के लिए, ठीक है। S C S T ex serviceman and female candidate all all category are explain, इनके लिए दोस्तों कोई भी पेमेंट नहीं लगेगा, फीस इसमें फ्री रहेगी नो इन लोगों के लिए। और देखिए फ्रेंड्स सेंटर आपके जो सिटी रिटर्न एग्जाम के लिए बनाए गए हैं वो सेंटर भी आप देख सकते हैं, त्रिपुरा में, उत्तर प्रदेश में, आगरा, अली, अलीगढ़, अयोध्या, गोरखपुर, तो यहाँ पर आपका दोस्तों सेंटर बनाए गए हैं। झांसी, कानपुर, गाजियाबाद, मेरठ, नोएडा, बरेली, लखनऊ, प्रयागराज, वाराणसी, तो ये आपके उत्तर प्रदेश के सेंटर है। उत्तराखंड के भी देख सकते हैं, जहाँ से भी आप हैं वहाँ से आप सेंटर आप चेक कर सकते हो, ये आपके सेंटर रहेंगे। और इसमें आप देखेंगे आपका जो एग्जाम रिटर्न एग्जाम कराया जाएगा वो सौ आपका जो है दो सौ मार्क्स का रहेगा, यानी पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड, इसमें दो आपका पेपर हो होंगे। इसमें फर्स्ट पेपर जो रहेगा आपका ये इंटेलिजेंस रीजनिंग, और दूसरा जो पेपर रहेगा जनरल अवेयरनेस, तीसरा पेपर जो इसमें जो मतलब सब्जेक्ट आपके रहेंगे, तीन सब्जेक्ट हैं, इंग्लिश ग्रामर, जीके और रीजनिंग। जो सब्जेक्ट टू आपका जो पेपर टू कराया जाएगा इसमें दोस्तों आपका पेपर पार्ट ए में question will be from concept of physics mathematics, ठीक, यानी आपका कॉन्सेप्ट मैथमेटिक्स से आने वाले हैं। वहीं आपका ग्रेजुएट स्टैंडर्ड कंप्यूटर साइंस में आपका इसमें क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो ये आपके दोस्तों सब्जेक्ट है, टेक्निकल के लिए सब्जेक्ट आप देख सकते हैं, यानी आपका टेक्निकल सब्जेक्ट क्या क्या रहेगा वो भी इसमें बताया गया है। तो ये दोस्तों आप सभी के क्राइटेरिया है जो मैंने आप सभी को इसमें बता रहा हूँ, ठीक है। आप सही से पढ़ भी सकते हैं, आपका सिलेबस आपके सामने है। हाइट हाइट देख सकते हैं आपकी मेल के लिए एक सौ सत्तर सेंटीमीटर, फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर, और चेस्ट आपकी अस्सी से पचासी सेंटीमीटर में रहेगी। और और भी दोस्तों जो हिली एरिया से आते हैं उनकी हाइट वगैरह देख सकते हैं कितनी आपकी हाइट रहेगी। और इसमें दोस्तों रनिंग जो रहेगी सोलह सौ मीटर साढ़े छः मिनट में रहेगी और सौ मीटर सोलह सेकंड में रहेगी। लॉन्ग जंप साढ़े तीन पॉइंट छः पाँच मीटर और ठीक है। और यहाँ पर आप देखेंगे हाई जंप इसमें एक दो पॉइंट मीटर रहेगी, तीन चांस आपको मिलेंगे दोनों में, लॉन्ग जंप हाई जंप में। शॉर्ट पुट आपका रहेगा इसमें फोर पॉइंट फाइव मीटर, इसमें तीन चांस आपको मिलेंगे, ठीक। लड़कों लड़कियों के लिए भी देख सकते हैं। और फिजिक्स इफिशियंसी टेस्ट आपका जो होगा सिविल के लिए वो सोलह सौ मीटर होगा नौ मिनट में, ठीक है। वो उनके लिए अलग से रहता है ये टाइमिंग, क्योंकि वो सिविल सिविल वाले हैं तो उनके लिए अलग से टाइमिंग रहता है, ज़्यादा टाइमिंग उनके लिए मिलता है। तो बाकी दोस्तों ये सारी चीज़ें आप सभी को पता चल गई होगी। आपकी सिक्स बाई सिक्स आपकी आइस यानी यहाँ पर जो आपका मेडिकल टेस्ट होगा उसमें होनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आप सभी को मैंने बता दी है ऑलरेडी। अगर आप दोस्तों अधिक जानकारी जाना पाना चाहते हैं तो आप इस नोटिफिकेशन को हमारे टेलीग्राम से भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें आपको कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। जय हिंद, वंदे मातरम।